चलिए तो फिर से आपका एक बार स्वागत है अपने इस परिवार SAINIK SCHOOL Guru में। अगर आप चैनल पर नए हैं और सैनिक स्कूल, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल, जवाहर नवोदय विद्यालय की तैयारी करते हैं तो सबसे पहले आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि सैनिक स्कूल, राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल और जवाहर नवोदय विद्यालय में किस टाइप के क्वेश्चंस, मैथ्स के सेक्शन में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो कंप्यूटर जी सबसे पहले जल्दी से क्वेश्चन नंबर वन लगा दीजिए अपने स्क्रीन पे। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आ गया आपके स्क्रीन पे कि find the difference between the greatest two digit number and least two digit number, यानी दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तथा दो अंकों की छोटी से छोटी संख्या का अंतर क्या होगा। तो सभी लोग जानते हैं कि दो अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या होती है निन्यानवे और दो अंकों की छोटी से छोटी संख्या होती है दस, और इसका अंतर पूछ रहा है तो निन्यानवे में से दस को माइनस कर देंगे तो ये आ जाएगा एटी नाइन। तो option number C is the right answer, option number C is the right answer. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, the greatest three digit number which is divisible by five, यानी तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जो पाँच से पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या लिख लेनी है। तो तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या हो गई नौ सौ निन्यानवे और इसको पाँच से भागा देंगे। अगर पाँच से भागा चला जाता है तब तो यही संख्या हो जाएगी, अगर नहीं जाता है तो फिर शेषफल को माइनस कर देंगे, जो आपका रिमाइंडर आएगा उसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो देखिए पाँच से भागा देंगे तो सबसे पहले एक बार जाएगा तो ये शेषफल आ गया चार। चलिए आगे देते हैं, अगली संख्या उतर गई नाइन और फिर पाँच से इसको भागा देंगे तो ये जाएगा नौ बार में पैंतालीस और शेषफल आ गया चार। फिर अगली संख्या उतारेंगे नौ और फिर भागा देंगे नौ बार जाएगा तो ये आ गया पैंतालीस। देखिए ये भागा नहीं जा रहा है, रिमाइंडर बच रहा है चार, यानी आपको नौ सौ निन्यानवे में से चार को माइनस करना पड़ेगा। तो क्या हो जाएगा, तो ये हो गया नौ सौ निन्यानवे माइनस चार, तो ये संख्या बन गई नाइन नाइन फाइव यानी नौ सौ पंचानवे। Option number B is the right answer, option number B is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। अपने स्क्रीन पे ये रहा, place value of six in the number forty five thousand six hundred two, यानी पैंतालीस हजार छः सौ दो में छः का स्थानीय मान क्या होगा। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, पैंतालीस हजार छः सौ दो में आपसे छः का स्थानीय मान पूछ रहा है, छः का प्लेस वैल्यू पूछ रहा है, तो ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड। कितना हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, यानी option number C is the right answer. Option number C जो होगा वो सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो सबसे पहले लाइक कर दिया करो। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is the smallest fraction, यानी आपसे पूछ रहा है कि इनमें से सबसे छोटा भिन्न कौन सा है। तो देखो भाई सबका डिनोमिनेटर सेम है, जब भी डिनोमिनेटर सेम होता है तो ऊपर वाली संख्या जो भी छोटी होगी वही सबसे छोटा नंबर होगा। तो सबसे छोटी संख्या इसमें दिखाई दे रही है दो, तो ये आपका आंसर हो गया दो बटे में पाँच, यानी option number D is the right answer. Option number D is the right answer. देखो जब भी फ्रैक्शन हो और ऊपर वाला यानी न्यूमरेटर सेम हो, देखिए ध्यान से मैं क्या बता रहा हूं आपको कि जैसे मान लो कि कुछ मैंने भिन्न लिख दिया, जैसे मान लो पाँच पाँच पाँच, सबका न्यूमरेटर पाँच हो गया और नीचे डिनोमिनेटर वन टू थ्री फोर, तो इसमें सबका जो अंश है वो बराबर है। अंश क्या है? बराबर है। अंश क्या है? बराबर है। तो इसमें जो हर होगा, नीचे वाला जो डिनोमिनेटर होगा वो सबसे छोटा होगा, तो वो सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी, वो सबसे क्या हो जाएगी? बड़ी संख्या हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो इसमें सबसे बड़ी संख्या आपकी हो जाएगी पाँच बटे में एक, उससे छोटी संख्या हो जाएगी पाँच बटे में दो, और उससे छोटी संख्या हो जाएगी पाँच बटे में तीन, और उससे छोटी संख्या हो जाएगी पाँच बटे में चार, ये चार है तो ये सबसे छोटी हो जाएगी पाँच बटे में चार। यानी जिसका अंश यानी ऊपर वाला न्यूमरेटर अगर सेम है तो डिनोमिनेटर जिसका छोटा होता है वो सबसे बड़ी संख्या होती है। अगर डिनोमिनेटर नीचे वाला जो है सबका बराबर है तो ऊपर वाला न्यूमरेटर जो सबका छोटा होता है वो सबसे छोटी संख्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं अपने स्क्रीन पे, ये रहा सात बटे नौ, पाँच बटे नौ और चार बटे नौ, दो बटे नौ में पूछ रहा है कि सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है। स्पॉट द ग्रेटेस्ट फ्रैक्शन, यानी बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करनी है, बड़ा से बड़ा भिन्न आपको ज्ञात करना है। तो देखो सबका डिनोमिनेटर सेम है, डिनोमिनेटर हर जो है सबका बराबर है, हर क्या है सबका बराबर है, क्या है बराबर है। तो इसमें अंश जो होगा सबसे जो छोटा होगा वो सबसे छोटी फ्रैक्शन हो जाएगी। तो इसमें सबसे छोटा अंश किसका है, तो ये दो है, तो ये दो बटे नौ जो है ये सबसे छोटी हो जाएगी। ठीक है, आपसे पूछा है कि ग्रेटेस्ट यानी बड़ी से बड़ी, तो जिसका अंश बड़ा से बड़ा हो, तो सबको बड़ा से बड़ा किसका अंश दिखाई दे रहा है, तो ये दिखाई दे रहा है सात बटे में नौ, यानी option number B is the right answer, option number B is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि twenty book are bought for rupees two thousand, how much will be forty five book cost, यानी दो सौ रुपये में बीस पुस्तकों को खरीदा जाता है तो पैंतालीस पुस्तकों की कीमत क्या होगी। तो सबसे पहला बहुत आसान, जब भी इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं तो मैं इसका शॉर्टकट आपको बताता हूं कि सबसे पहले लिख लिया करो बुक और कॉस्ट। देखिए तो सबसे पहले इस पे लिख लिया कीजिए बुक और यहाँ पे इसका प्राइस लिख लिया करो, ठीक है। तो सबसे पहले ट्वेंटी बुक, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। ट्वेंटी बुक, बीस पुस्तकों की कीमत कितनी है जल्दी से बताओ, तो दो सौ रुपये, दो सौ रुपये, ठीक है। तो आपसे पूछ रहा है कि पैंतालीस पुस्तकों की कीमत, फोर्टी फाइव बुक्स की प्राइस क्या होगी, तो यहाँ पे लिख लेना एक्स। अब ध्यान से देखो किसका पेयर मिल रहा है, किसका पेयर मिल रहा है। मैंने आपको बहुत बार बताया है कि इसका पेयर दो भी देखो, ये वाला पेयर मिल रहा है, ये दोनों संख्याएं मिल रही हैं, तो इसको आपस में गुणा कर देंगे, जो एक बच जाएगा उससे भागा दे देंगे, तो ये आपका हो जाएगा कि दो सौ गुणे पैंतालीस बटे में बीस, तो ये जीरो से जीरो कट गया, दो से दस बार में कट गया, चार सौ पचास रुपये। Option number B is the right answer, चार सौ पचास रुपये। इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर, चार सौ पचास रुपये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा कि average of two three four five one, दो तीन चार पाँच एक का औसत क्या होगा। तो सबसे पहले एवरेज निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, sum of the number upon total number of the number. तो चलिए इसमें सबसे पहले सब सम कर लेते हैं, जोड़ लेते हैं सभी संख्याओं को। तो ये हो जाएगा दो धन तीन धन चार धन पाँच धन एक बटे में संख्याएं कितनी है, तो एक एक दो तीन चार पाँच, टोटल संख्या कितनी है पाँच। तो जब आप इसको जोड़ेंगे तो ये आएगा पंद्रह बटे में पाँच, तो इसका औसत जो आ जाएगा वो आ जाएगा तीन। Option number D is the right answer, average आ जाएगा थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके स्क्रीन पे next question, find the average of first five multiple of three. तीन के प्रथम पांच गुणजों का औसत क्या होगा। तो तीन के प्रथम पांच गुणज यानी मल्टीपल ऑफ थ्री, ठीक है, तो मल्टीपल ऑफ थ्री फाइव, तो लिखेंगे तो सबसे पहला मल्टीपल हो जाएगा थ्री, दूसरा हो जाएगा five, sorry six, three six nine twelve और ये फिफ्टीन। तो इसमें आपसे पूछ रहा है कि इन सभी संख्याओं का औसत क्या होगा। तो देखो इसमें कॉमन डिफरेंस सबका सेम है, इसमें कॉमन डिफरेंस सबका सेम है। जब मैंने आपको एवरेज पढ़ाया था तो उसमें बताया था, ठीक है। जिन विद्यार्थियों को ये क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। हमारे ऑनलाइन बैच में आप जुड़ सकते हो। ऑनलाइन बैच में जुड़ने के लिए आपको WhatsApp करना पड़ेगा nine seven nine three two five two triple nine, इस पर आप मैसेज कर दीजिएगा, आपको इंक्वायरी दे दी जाएगी। WhatsApp पे मैसेज कर देना, आपको बता दिया जाएगा। चलिए तो क्वेश्चन पे आते हैं। तो सबसे पहले इसका एवरेज पूछ रहा है, तो एवरेज आपका कॉमन डिफरेंस सेम है, सभी संख्याओं का बीच का अंतर सेम है। देखो तीन में तीन जोड़ा छः, छः में तीन जोड़ा नौ, नौ में तीन जोड़ा बारह, बारह में तीन जोड़ा पंद्रह, यानी ये नंबर जो है वो सीरीज में चल रही है, ठीक है, सबका अंतर समान है। तो इसका डायरेक्ट फार्मूला मैंने बताया था कि first number plus last number upon two. तो पहली संख्या three plus last number fifteen upon two, इसको आप हल कर देंगे, इसका एवरेज निकल जाएगा पंद्रह तीन अट्ठारह बटे में दो, तो ये कट गया नौ बार में, तो इसका एवरेज कितना आएगा नाइन, इसका आंसर कितना आएगा nine is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके स्क्रीन पे कि find the thirty percent of rupees four hundred, चार सौ रुपये का तीस प्रतिशत ज्ञात करो। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि चार सौ का तीस प्रतिशत, चार सौ का तीस प्रतिशत क्या होगा।
तो इसका कर दीजिएगा आप 400 का मीन्स मैंने बताया है गुणा 30, और ये जब प्रतिशत हटेगा तो बटे में 100 हो जाएगा, दो जीरो से दो जीरो कट गया, 120 is the right answer, 120, 120 option number C is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा आपके स्क्रीन पे नेक्स्ट क्वेश्चन कि simple interest on rupees three hundred five for three year at five percent per annum, यानी तीन सौ रुपये का तीन वर्ष का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा। तो सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला होता है principal into rate into time upon hundred. तो यहाँ पे प्रिंसिपल आपका दिया हुआ है थ्री हंड्रेड इंटू रेट दिया हुआ है फाइव और टाइम दिया हुआ है थ्री ईयर बटे में हंड्रेड। इसको आप हल कर लेंगे तो ये कट गया दो जीरो से दो जीरो। क्वेश्चन हो गया कि तीन गुणे पाँच गुणे तीन, तीन पाँच पंद्रह तिया पैंतालीस रुपए, कितना आ गया? Option number D is the right answer. चलिए तो ये रहा option number D is the right answer. तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।